जब सेहो गांदोलन संपुन भारत में अपने वेक पर था तभी 5 फरवरी 1922 को मात्मा गांधी ने सेहो गांदोलन के अचानक से वापसी की घोशना कर दी यदि हम इसके प्रिस्ट भूमी में जाएं तो हम देखेंगे कि 4 फरवरी 1922 को सत्यागरी को एक दल ने पुलिस थाने को आग लगा दी थी जिसमें 22 पुलिस वाले जिंदा जल गए थे गांधी जीज घटना से बड़े शूब दुगे थे और उन्होंने असयो गांदोलन के वापसी की गोशा कर दी थी इसके क्या करण थे इस पे हम लोग थोड़ी तिर बात चर्चा करेंगे पहल पुलिसरा अनाज की आसमान चूती कीमतों को नियंत्रण में लाने गा था भीड को नियंत्रित करने के लिए पुलिस वहां पहुंचती है और भीड और पुलिस में कुछ कहा सुनी भी होती है कुछ तकरार भी होती है कुछ प्रदरशन कारियों को पुलिस थाने में बंद क इसका विरोध करने के लिए 4 फॉरवर 1922 को थाने के बाहर तकरीबन 2,000 से 2,500 लोग एक तरीट हुए थे और चौरी-4,000 बाजार में प्रदर्शन करने लगे थे जिससे पुलिस उनको नियंतरित करने के लिए सामने आई और भीड को अनियंतरित होता देख पुलिस ने लगा दी थी और वाइस पुलिस उनको जिसमें जिन्दा जल गए थे जिससे चौरी-चौरा कांड कहा जाता है अब हम इस पूरे घटना कम क्रिप्रिस धूमी में जाते हैं तो हम देखेंगे कि कुछ पहले ब्रिटिश गवर्मेंट ऑफ इंडिया ने ब्रिटिश इंडिय और ये भी था कि शक के आधार पे किसी को भी गिरफतार कर अनिश्चित काल के लिए जेल में डाला जा सकता था जिसका भारतियों ने पुर्जोर विरूद कि और महत्पा गांधी ने इसे ब्लैक एक्ट तक कहा था जबकि 10 अप्रेल 1922 को पंजाब में बड़ी गहमा गहमी का महौल था और दोस्थानी निता सैफुदिन किछलू और डॉक्टर सत्यपाल को गिरफतार करके जेल में डाल दिया गया था और इसी बात का विरोध प्रोदेशन करने के लिए और बैसाकी का तिवहार भी था 13 अप्रेल 1922 को जलिया वाला बाग में जो अम्रित सर्जिले का अधिकारी अपने पुलिस वालों के साथ वहां पहुंचता है और नियत थे निर्दोश लोगों पर गोलिया चलाने का आदेश यह देता है और अगर हम बिटिश एस्टीमेट को माने बिटिश गवर्मेंट ऑफ इंडिया के रिकॉर्ड को माने तो 389 लोग ताकालिक ही दुए थे 379 people were shot dead and it was like a cold-blooded murder and Gandhiji and almost all the leaders of international movement they were left so highly disappointed, बड़े निराश हुए लोग, बड़े दुखी हुए, दुनिया भर में अंग्रीजों की बड़ी थूथू हुए कि यह तो cold-blooded murder हो गया था, इसके अलावा खिलाफत का एक मुद्दा भी प्रस्रूमी में काम कर रह जबकि उस मुद्दे को लेकर के जो तुर्की के खलीफा के साथ जुड़ा हुआ था, महत्मा गांधी ने इस बात का समर्थन भी किया। भारती रास्टी कॉंग्रिस ने महत्मा गांधी के नित्रित्तों में असयोग आंधोलन का श्रीगनिश किया और भारतीयों ने ये तैय कर लिया कि अब वो अंग्रेजी राज को किसी भी प्रकार से अपना समर्थन प्रदान नहीं करेंगे। इस शक्त जन आंधोलन बनकर उभरा जिसमें समाज के हर एक वर्ग में अपनी भूमीका को सुनेशित किया। जबकि बड़ी संख्या में इस्त्रियों ने भी असयोग आंधोलन में अपनी भूमीका निभाई प्रतेक्ष या परोग्च रूप से कुछ ने प्रतेक्ष भागीदारी की और कुछ इस्त्रियों ने अपने गहने, जूलरी, पैसे दान करके, कोश में जमा करके इस आंधो आखी था, तो क्यों? लाजिकल और रिशिनल, स्यंटिफिक एक्स्प्रेशन दीजीएगा कि किसी भी तरीके का अन्यससरी आरोप, प्रत्यारोप से बचिएगा, क्यूंकि आप के बारे में बात करके हैं, एक महात्मा के बारे में बात करके हैं, जिनोंने भारती राष्ट् तेदिक महतोपुण दिशा प्रदान की थी। अगले वीडियो में हम लोग कुछ अन्य महतोपुण विश्यों पर इसी प्रकार से चर्चा कर रहे होंगे। तब तक के लिए दन्यवाद, थेंक्स वो मश, थेंक्स अलोट।